सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, जैसा हम सभी जानते हैं, INAPH ऐप है वो 31 जुलाई तक काम करेगा। bharatpashudhanapp 1 अगस्त से लाइव हो जाएगा। तो हमने जो भी काम INAPH पे किया है उसके डाटा download करने के बारे में आज की इस वीडियो में जानेंगे। AI और FMD की जो एंट्री हमने करी है उनके डाटा आगे कभी भी अगर उनकी सूचना अगर हमारे को चाहिएगी वो डाटा हम कैसे download करें उसके बारे में जानने के लिए सबसे पहले हमें INAPH MIS पे लॉगिन करना होगा यूज़र आईडी पासवर्ड से। सबसे पहले हमें NAIP AI के डाटा देखने हैं तो जीरो वन की आईडी लगाकर लॉगिन करेंगे। साइट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर रहा हूँ। INAPH MIS के डैशबोर्ड पे आप देखेंगे, होम पेज पे नोटिफिकेशन भी इसमें शो कर रहा है कि INAPH MIS app है वो 31 जुलाई तक काम करेगा, 6 बजे तक। 1 अगस्त से bharatpashudhanapp है वो लाइव हो जाएगा। लॉगिन कर सबसे पहले हमें जियो स्कीम में जाना होगा। नेप पे जाएंगे, A I T wise NAP report पे क्लिक करेंगे। दो तरीके से AI के डाटा download किए जा सकते हैं। सबसे पहले जियो स्कीम में जाके हम तरीका देख रहे हैं। इसमें A I T wise report में नेप, नेप कौन सी नेप के लिए आपको नेप थर्ड में, जैसे मैं इसमें बता रहा हूँ आपको, नेप थर्ड की डेट आप सेलेक्ट कर लेंगे। 1 अगस्त 21 से 31 जुलाई 2022 तक की व्यू डिटेल पे क्लिक करेंगे तो एक साथ में इस स्टेप में आपको एक बार में 2 मंथ के डाटा दिखाएगा। दूसरा इसमें तरीका रहता है NAP AI follow up NAP scheme wise data download करने का तरीका। उसमें भी आप नेप स्कीम कौन सा थर्ड के बारे में जैसे मैं बात कर रहा हूँ तो थर्ड सेलेक्ट करेंगे, स्कीम डेट है वो लगाएंगे नेप स्कीम की 1 अगस्त 2021 से 31 जुलाई 2022 तक व्यू डिटेल। इसमें भी आपको एक बार में 2 महीने के डाटा दिखाएगा। तो सबसे इजी तरीका है ब्रीडिंग में AI summary follow up report, AI insemination follow up जो रिपोर्ट है ब्रीडिंग में उस पर जाएं, उसमें आप पूरी फेज के डाटा एक साथ download कर सकते हैं। यूजर में आप पहले अपना यूजर सेलेक्ट कर लेंगे, यूजर आईडी, विलेज के ऑप्शन पे क्लिक कर कुछ सेकंड के लिए वेट करेंगे तो सारे आईडी पे जो भी आपके गांव मैप हैं वो आ जाएंगे। सिलेक्ट ऑल कर आप AI का टाइप जनरल सेलेक्ट कर डेट जैसे नेप थ्री का डाटा अपने को download करना है 1 अगस्त 2021 से आप 31 जुलाई 2022 लगा दे। व्यू डिटेल पे आप क्लिक कर इसमें आप पूरी डिटेल देख सकते हैं, user wise village wise summary आप देख सकते हैं। व्यू डिटेल पे अपन क्लिक करेंगे तो NAIP AI की जो उस फेज के जो पूरे डाटा है उस ड्यूरेशन के 1 अगस्त 2021 से 31 जुलाई 2022 तक नेप थर्ड चली है उसके पूरे डाटा download हो जाएंगे। उसमें आपको ओनर नेम दिखेगा, गांव का नाम दिखेगा, एनिमल की टैग आईडी दिखेगी आपको, एनिमल की ब्रीड है, इंसेमिनेशन की डेट आपकी क्या आपने इंटर करी है, क्या उसकी पीडी का स्टेटस है, पीडी पॉजिटिव है नेगेटिव है, और काविंग का रिजल्ट भी इसमें आपको क्या काविंग में मेल फीमेल कौन सी काविंग की डेट है। तो अपना जो ये एक तरीके से जो फिजिकली आपने ए रजिस्टर मेंटेन किया है, उसी तरीके से आपको ओनर वाइज और टैग वाइज पूरी डिटेल इसमें व्यू डिटेल के ऑप्शन पे क्लिक कर आप देख सकते हैं। इनको फ्यूचर यूज़ के लिए आप एक्सपोर्ट का ऑप्शन जो व्यू डिटेल के सामने जस्ट नेक्स्ट में है, एक्सपोर्ट करेंगे। एक्सपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही ये जो पूरी डिटेल है NAIP AI की, उस ड्यूरेशन की, वो एक्सेल फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएँगी। उस एक्सेल फॉर्मेट को हम ओपन करेंगे तो सेम जितने ये कॉलम है उतने ही ओपन होंगे। इनमें से जो हमारे को डाटा नहीं चाहिए वो आप इसमें जो एक्स्ट्रा जो कुछ कॉलम है जो काम के नहीं है उनको आप सिलेक्ट कर डिलीट कर सकते हैं, तो वो उस, उस पेज की साइज थोड़ी कम हो जाएगी, जो काम के डाटा है वही बचेंगे। तो इस तरीके से हमने नए पीआई के डाटा ब्रीडिंग में जाके आप अगर सेव करेंगे तो ज़्यादा इजी तरीके से आप देख सकते हैं। अब दूसरा उस आईडी पे लॉग आउट कर देंगे। INAPH पे जो हमने वैक्सीन की एंट्री करी है उसके लिए 11 की आईडी अपन लगाएँगे, लॉगिन करेंगे। वैक्सीन की FMD की एंट्री देखने के लिए जीओआई स्कीम पे जाएँगे। जीओआई स्कीम पे जाने के बाद NADCP, NADCP में NADCP vaccination organisation level पे हम क्लिक करेंगे तो हम FMD की जो हमने एंट्री करी है वो अपन देख सकते हैं। अब इसमें स्पीसीज ऑल रहने दें, कोई दिक्कत नहीं, गाय भैंस में हमने एंट्री करी है, कोई दिक्कत नहीं है। अब जो इस बार का हाल फिलहाल जो सेकंड राउंड FMD का हुआ है वो 20 दिसंबर 2022 से 20 फरवरी 2023 तक चला था। तो इसमें एक बार में एक महीने की डिटेल दिखाएगा। इस आईडी पे एक महीने में ही जो साढ़े चार सौ डोज लगी हुए हैं, तो मैंने एक महीने का ड्यूरेशन इसमें लगाया, जनरेट समरी किया, साढ़े चार सौ डोज इस आईडी पे एंट्री हुई थी, तो वो समरी उसकी जनरेट हो गई है। उसकी पूरी डिटेल देखने के लिए व्यू डिटेल पे जो ही क्लिक करेंगे, जैसा हमने NAIP AI में देखा वैसी ही I tag, animal tag ID, farmer का नाम, वैक्सीनेशन डेट, वैक्सीनेशन किस चीज़ के लिए किया गया है, क्या वैक्सीनेशन का टाइप है, रेगुलर, प्राइमो, जो भी अपने एंट्री करी है वो डिटेल इसमें शो हो जाएगी। उसी को एक्सपोर्ट कर एम एस एक्सेल की फाइल में अपन सिस्टम में डाउनलोड कर सकते हैं। तो साथियों इस तरीके से हमने NAIP AI और वैक्सीन की एंट्री FMD की INAPH MIS पे कैसे देखी जाए उसके लिए इस वीडियो में देख लिया। अब थोड़ा सा जो भारत पशुधन ऐप जो एक अगस्त से चालू हो रहा है उसके बारे में बात करेंगे। साथियों एक अगस्त से लॉन्च होने जा रहा है। इसमें हमरे को नए यूजर आईडी पासवर्ड मिलेंगे। इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा जिसमें एनिमल मैनेजमेंट में रजिस्ट्रेशन एनिमल का और ओनर का, एनिमल हेल्थ में ट्रीटमेंट का, एनिमल ब्रीडिंग में AIPD का के काम किए जाएँगे। रजिस्ट्रेशन में इसमें नई चीज़ एक आएगी, दो तीन नई चीज़ें आएँगी। ओनर का रजिस्ट्रेशन आप जो ही करेंगे उसका मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा। वो मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए उसके संबंधित ओनर के मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगी, वो एंटर करने के बाद ही ओनर रजिस्टर्ड हो पाएगा। भारत पशुधन ऐप में ब्रीडिंग के ऑप्शन में A I P D calf born के ऑप्शन सेम से ही रहने वाले हैं। एंट्री करने का प्रोसीजर भी लगभग सेम रहेगा। काविंग की एंट्री में काफ बोर्न की टैग लगी हुई फोटो अपलोड करना कंपलसरी होगी। एनिमल रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर भी सेम है, पर एनिमल की टैग लगी हुई फार्मर के साथ फ़ोटो अपलोड करना कंपलसरी होगा। और एनिमल का रजिस्ट्रेशन पूरा करने के लिए एनिमल ओनर जो है उसके मोबाइल नंबर पे ओटीपी जो जाएगा वो एंटर करने के बाद ही एनिमल का रजिस्ट्रेशन पूरा हो पाएगा। इस तरीके से भारत पशुधन ऐप में जो भी नई अपडेट आएंगी उसका डिटेल्ड वीडियो मेरे द्वारा इस चैनल पे अपलोड कर दिया जाएगा। इस आज के इस वीडियो में हमने NAIP AI F M D की INAPH MIS पे एंट्री download करने के बारे में जाना, भारत पशुधन ऐप की थोड़ी बहुत बातें मैंने इस वीडियो में बताई। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।